बिहार शिक्षक भर्ती यानी कि bpsctre के रिजल्ट का लाखों अभ्यर्थियों को इंतजार है। यहाँ पर परीक्षा परिणाम जब भी आए, लेकिन उससे पहले जो डॉक्यूमेंट्स हैं जो कहीं ना कहीं आपको प्रोड्यूस करने हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय यानी कि डीवी के समय, वो आप सभी को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करके रखना है कि लास्ट टाइम के लिए बिल्कुल से रस ना हो, आप ऐसे में कोई कन्फ्यूज़न ना रहे कि किन किन डॉक्यूमेंट्स को आपको लेकर के जाना है। इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। टेलीग्राम चैनल और एंड्रॉयड एप्लीकेशन Mahesh academy के नाम से ही है, उसे भी आप ज़रूर देखें, ज़रूर जुड़ें, ज़रूर डाउनलोड करें। यहाँ पे आप देखेंगे अनुशंसित अभ्यर्थियों के लिए अनुदेश, कुछ यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस दिया हुआ है और ये ऑफिशियल नोटिस से मैंने इसको लिया हुआ है। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो आप देखेंगे कि ये ऑफिशियल नोटिस था जिसमें 20 अक्टूबर की डेट बताई गई थी आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की, लेकिन उस समय डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होगा, इसमें डिले होगा। तो डॉक्यूमेंट्स की जब हम बात करते हैं, गौर करिएगा, इन्होंने बोला निम्नांकित कागजातों को जो है प्रस्तुत किया जाना चाहिए और ये डॉक्यूमेंट्स सभी के लिए हैं यहाँ पर कॉमन, जो रिजर्वेशन वाले हैं उनके लिए भी मैं अलग से बता दूंगा कि उनके लिए क्या कुछ चीज़ें लगनी है। सबसे पहले में लिखा हुआ है इन्होंने, जो बीपीएससी की अध्यापक नियुक्ति परीक्षा 2023 है उसका प्रवेश पत्र मूल एवं उसकी एक स्व अभिप्रमाणित छाया प्रति। अब एक चीज़ याद रखिएगा, जब आप पेपर देने के लिए गए होंगे बीपीएससी का, उस समय जब वहां पर स्कैनिंग हो रही थी, ये मूल अभिप्रति का क्या मतलब है या प्रवेश पत्र मूल करके लिखा है? ऐसे तो आप अभी उसको निकाल सकते हैं, फोटोकॉपी आप निकलवा लीजिए, प्रिंट आउट निकलवा लीजिए, काम हो जाएगा उसी से। ये मूल का, का मतलब ये है, जब आपके वहाँ पर दो दो आपकी कॉपीज़ जो है एडमिट कार्ड की लगी होंगी, एक एडमिट कार्ड उन्होंने लिया होगा, एक पर उन्होंने एक स्टिकर चिपकाया होगा, चमकता हुआ छोटा सा स्टिकर चिपका, चिपका दिया होगा ऐसे में कुछ इस तरीके से। कई अभ्यर्थी हैं जिनके पर नहीं लगा है और कई हैं जिनके पर लगा है। ये चीज़ लगी होनी चाहिए, ये ये दर्शाता है कि आप पेपर देने गए थे और आप कहीं ना कहीं आपका जो एडमिट कार्ड है वो वेरीफाई हुआ है, आपका एडमिट कार्ड की एक कॉपी जमा की गई है। और ये जो आपका स्टिकर है, ये चमकता हुआ होलोग्राम प्रकार का जो भी आप इसे कहें, इसी की एक स्व अभिप्रमाणित यानी कि खुद से अटेस्ट एक कॉपी रखनी है। जिनके पर नहीं लगा है वो बिल्कुल से परेशान ना हो, जो भी उनके पास में है वही उसी का आप प्रिंट आउट ले करके और करिए। लेकिन यहाँ पर अगर हम मूल प्रति की बात करते हैं तो मूल का मतलब इनके कहने का यही हुआ, इसीलिए ये लगाया ही गया था पेपर में एग्जाम के टाइम पे। दूसरा है सभी शैक्षणिक प्रमाण पत्रों के मूल एवं उनकी एक एक सेल्फ अटेस्टेड कॉपी। ध्यान रखिएगा, एक लिखा है तो आप एक नहीं, कम से कम दो कॉपीज आप अपना करवा के रखिएगा, साथ में लेकर के जाइएगा। मतलब एक ओरिजिनल और दो उसकी फोटो कॉपीज, यानी कि तीन सेट आपके पास में होना चाहिए, दो सेट होना चाहिए फोटो कॉपीज का, एक ओरिजिनल, ठीक है। अब ये मूल प्रमाण पत्र की शैक्षणिक मतलब tenth, twelfth, graduation, BTC, DElEd, इन सभी का जो भी बच्चे हैं इन सभी का डीएड है, बीएलएड है, जो भी आपका है, इनकी कॉपीज होनी चाहिए। जो कक्षा ग्यारह बारह और नौ दस के लिए है वो अपना जो है, जो बीएड के अभ्यर्थी हैं वो अपनी चीज़ों को लगाएंगे। फिर बात आती है तीसरे में, सीटेट अगर आप पास हैं, अदर स्टेट से हैं तो ऑब्वियसली अपने सीटेट वहाँ पर जो है सर्टिफिकेट प्रोड्यूस किया होगा, तो मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों रखिएगा। फिर उसे यहाँ पर जो है प्रमाण पत्र लिखा हुआ है, यानी कि कहीं ना कहीं सर्टिफिकेट और उसकी बात की है, आप दोनों रख लीजिएगा, ठीक है। बीटेट जो वहाँ के हैं, टेट या एस्टेट, अब एस्टेट किन्हें रखना है, एस्टेट जो कक्षा ग्यारह बारह नौ दस के हैं उन्हें रखना है, ठीक है। सीटेट किन्हें रखना है जो कक्षा एक से पाँच तक है, बीटेट किन्हें रखना है जो कक्षा एक से पाँच तक के हैं, वो भी कहाँ के, बिहार अभ्यर्थी, ओके, और उनका सेल्फ अटेस्टेड। फिर हम चौथे पर आते हैं, पासपोर्ट साइज तीन फोटोग्राफ बोला हुआ है, तो आप जानते हो, आप जब जाते हो सेट में तो कई सारे सेट आपके बन जाते हैं, नौ दस बारह सेट, बारह सेट चौदह अठारह होता है ऐसे में। तो आप इन्होंने तीन फोटोग्राफ बोला हुआ है, वो भी बिल्कुल वैसा ही होना चाहिए जैसे आपने ऑनलाइन फॉर्म भरते समय लगाया था, बिल्कुल डिफरेंट नहीं होना चाहिए, ये बात याद रखिएगा, ओके। ये बात इन्होंने लिखी हुई है। आगे कहते हैं आरक्षण दावा से संबंधित, अगर आप रिजर्वेशन के लिए क्लेम कर रहे हैं तो उनसे संबंधित जो भी आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं और उनकी एक जो है सेल्फ अटेस्ट कॉपी होनी चाहिए, ठीक है। किसी भी तरह का आप आरक्षण की अगर बात करें, ओबीसी में है कोई सर्टिफिकेट आप लगा रहे हैं, एससी एसटी की बात है, ईडब्ल्यूएस की बात है, वो सारी चीज़ें आपके पास में होनी चाहिए। फिर आगे है जन्म से जन्म तिथि में छूट से संबंधित दावा। आप अगर क्लेम कर रहे हैं आपका, जब हम जन्मतिथि में छूट की बात करते हैं उससे संबंधित मूल प्रति और उसका सेल्फ अटेस्टेड जो है वो कॉपी। तो इतनी सारी चीज़ें हैं जो आपको अपने आप से बहुत अच्छी तरीके से कलेक्ट करके रखनी है, पहले से ही तैयार करके रखना है। इसमें कोई दिक्कत समस्या नहीं होनी चाहिए। कई स्टूडेंट्स हैं जो चूँकि बिहार ने बाद में अलाउ किया था कि आप यहाँ पर आकर के निवासी बन सकते हो, मतलब अदर स्टेट्स के भी निवासी आवेदन कर सकते हैं, माफ़ी चाहेंगे बोलने में गलती हुई है, तो अदर स्टेट्स के निवासी भी आवेदन कर सकते हैं। और चूँकि कुछ स्टूडेंट्स जुगाड़ लगा करके यूपी वाले जो थे या अदर स्टेट के, उन्होंने बिहार में जुगाड़ लगा करके निवास बनवा लिया और उसके बाद वहाँ से फॉर्म भर दिया। आप समझ रहे हैं, उन्होंने बीटीसी डीएलएड कहाँ से किया हुआ है, यूपी से किया हुआ है, और कहाँ पे फॉर्म भर रहे हैं, वो जा कर के फॉर्म भर रहे हैं कि हम निवासी हैं बिहार के, बिहार का जो है निवास प्रमाण पत्र लगा दिया। तो मैं आपको बता दूं, बीटीसी डीएलएड के टाइम पे भी आपका निवास लगता है, आप यूपी वाले ही यूपी बीटीसी डीएलएड करते हैं, और ऐसे में आप यहाँ के भी निवासी और बिहार के भी निवासी, मतलब आप समझ रहे हो ना, हो गया धोखा। तो ऐसे में मामला गड़बड़ हो जाएगा, इस चीज़ को बहुत अच्छे से याद रखिएगा। अब इसके लिए कोई और उपाय ऐसे में है नहीं, आप कहीं ना कहीं फंसते नज़र आ रहे हैं पूरी तरीके से, दोनों ही जगह के आप निवासी नहीं हो सकते, ठीक है, किसी एक स्टेट के आप होंगे, एक ही जगह पर पैदा हुए होंगे ना, तो इस चीज़ को थोड़ा सा याद रखिएगा। इस तरीके से ये चीज़ मैंने बताई है जो ये कई स्टूडेंट का ऐसे में था दिक्कत समस्या उनकी थी। अभी भी कोई समस्या दिक्कत आपको लगता है कि आपके उसमें है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, उन सभी का जवाब ज़रूर दिया जाएगा। वीडियो को शेयर ज़रूर करते रहें। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ में।